Site audit एक ऐसी चीज़ जो हमें बताती है कि एक्चुअल हम जो वेबसाइट के ऊपर वर्क कर रहे हैं वो हो भी रहा है या सिर्फ हवा में बातें चल रही है। बट फ्रेंड्स, जब भी हम कभी site audit लेने जाते हैं तो हम देखते हैं कि हमारे साइट का ऑडिट करने के लिए हमें पे करने पड़ते बहुत से पैसे, लेने पड़ते पेड वाले टूल। सो फ्रेंड्स, मैं Ajay Thakare from Tlearner dot com और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम कम्प्लीटली फ्री में हमारे साइट का ऑडिट कैसे कर सकते हैं। इससे पहले भी मैंने इस चीज़ के ऊपर एक वीडियो बनाया था कि आर एफ या फिर एच आर एफ इसके ऊपर फ्री में हम हमारा site audit कैसे ले सकते हैं, उसकी लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगी। और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि SEMrush के ऊपर फ्री में ऑडिट कैसे लिया जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो SEMrush के ऊपर जाने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पे क्लिक करते हैं। लिंक पे क्लिक करने के बाद आप इस पेज के ऊपर आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आपको साइन अप वाला ऑप्शन मिलेगा। साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। साइन अप पे क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। हो सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो इनकी डिज़ाइन चेंज हो चुकी हो, फिर भी आपको कंटिन्यू विद गूगल और ये ऑप्शन मिल ही जाएगा। तो हम यहाँ पे कंटिन्यू विद गूगल पे क्लिक करते हैं। कंटिन्यू विद गूगल पे क्लिक करने के बाद ये बोलेगा कि आपका जो ईमेल आईडी वो सिलेक्ट करिए। तो मैं यहाँ पे एक ईमेल आईडी सिलेक्ट कर लेता हूँ। ईमेल आईडी सिलेक्ट करने के बाद आपको ये दो प्लान्स दिखाएगा, पर हमें इनके दोनों प्लान में इंटरेस्ट नहीं, हमें फ्री में हमारा ऑडिट करना है। आप चाहे तो इनका सात दिन का फ्री ट्रायल भी ले सकते हैं या फिर यहाँ पे स्किप ट्रायल पे क्लिक कर दीजिए। स्किप ट्रायल पे क्लिक करने के बाद स्किप दिस स्टेप पे क्लिक कर दीजिए या फिर आपका जो भी एरिया ऑफ इंटरेस्ट है वो सिलेक्ट कर लीजिए। मैं यहाँ से स्किप कर देता हूँ। इसके बाद अभी हम एक्चुअल जगह पे पहुँच गए जहाँ पे हमें हमारे साइट का ऑडिट करना है। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। एक यहाँ से आप किसी का डोमेन एनालाइज करना है तो वो कर सकते हैं, और यहाँ पे आप अपनी साइट ऐड करके या किसी की भी साइट ऐड करके उसका कंप्लीट एनालिसिस कर सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि उसका ऑडिट ले सकते हैं। तो ये डोमेन एनालिटिक्स है, वो आप खुद देख लीजिएगा। यहाँ पे आप कोई भी डोमेन डालिए, उसके साथ यहाँ पे कंट्री सिलेक्ट करिए और ऐड डोमेन पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे आप कितने भी डोमेन ऐड कर सकते हैं, पर क्योंकि ये फ्री अकाउंट है तो आप यहाँ पे एक ही प्रोजेक्ट या फिर एक ही वेबसाइट ऐड कर सकते हैं जिसका आपको ऑडिट करना है। तो मैं यहाँ पे एक अपनी वेबसाइट ऐड कर देता हूँ। तो इसके लिए यहाँ पे वेबसाइट का डोमेन हमें डालना पड़ेगा। यहाँ पे हमें प्रोजेक्ट का नाम देना है एक, मैं यहाँ पे Tlearner डॉट कॉम दे देता हूँ।
या फिर सिर्फ Tlearner दे देता हूँ। और हाँ फ्रेंड्स, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकॉन भी दबा दीजिए ताकि आपको इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो डेली मिलते रहे। तो चलिए मैं क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देता हूँ। तो क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ से आप site audit, position tracking, on page SEO, social media, उसी के साथ सोशल मीडिया शेड्यूल सब कुछ यहाँ से मॉनिटर कर सकते हैं। तो क्योंकि हम आज के वीडियो में सिर्फ site audit देखने वाले हैं तो site audit देखेंगे, बाकी के टॉपिक छोटे-छोटे वो भी कवर कर लेंगे। तो site audit के लिए यहाँ पे सेटअप पे क्लिक करिए। अभी आपके सामने सभी ऑप्शन फिर से आ जाएंगे। तो अभी हमारे सामने ये वाला पेज आ गया है। यहाँ पे हमें हमारे हमें कितने पेज एनालाइज करने हैं उसे सिलेक्ट करना है। क्योंकि ये फ्री वाला अकाउंट है इसीलिए यहाँ पे मैक्सिमम 100 पेज ही अलाउ किए हैं। तो यहाँ पे उसी के साथ आपका जो स्क्रॉल सोर्स है, आपको क्या स्क्रॉल करना है, आपकी वेबसाइट, आपका साइट मैप, जो भी स्क्रॉल करना है उसे सिलेक्ट करिए। तो मैं यहाँ पे 100 पेजेस सिलेक्ट करता हूँ और हमारी वेबसाइट सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे स्टार्ट site audit पे क्लिक कर देते हैं। फिर से एक बार स्टार्ट site audit पे क्लिक करिए। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा site audit स्टार्ट हो गया है। उसी के साथ यहाँ पे पोजीशन ट्रैकिंग भी आप कर सकते हैं, ऑन पेज SEO चेक भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे पोजीशन ट्रैकिंग पे जाता हूँ। आपको किसके लिए करना है, गूगल के लिए, बायदू के लिए, जो भी करना है आप यहाँ से सिलेक्ट करिए। मोबाइल, डेस्कटॉप, टैबलेट जो भी सिलेक्ट करना है वो भी सिलेक्ट कर लीजिए। अगर आपको किसी पर्टिकुलर लोकेशन के लिए सिलेक्ट करना है या फिर किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए आपको जैसे किसी बिजनेस के कंपटीशन के लिए सर्च करना है तो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे कीवर्ड्स पे क्लिक कर दीजिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे सामने मेरे वेबसाइट के लिए जो भी इम्पोर्टेंट कीवर्ड है जिनके ऊपर मैं रैंक कर रहा हूँ वो यहाँ पे आ गए। तो मैं इसे यहाँ से फिर से क्लोज कर देता हूँ। इसी के साथ यहाँ पे गूगल एनालिटिक्स, कैंपेन, मैनुअल सब कुछ देख सकता हूँ, पर ये वीडियो का लिमिट है इसलिए मैं यहाँ पे कंप्लीट एक्सप्लोर नहीं करूँगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे साइट का ऑडिट रेडी है। तो उसी के साथ यहाँ पे बहुत से ऑप्शन है, वो आप यहाँ पे खुद आके चेक करिए। मैं आपको site audit इनिशियली दिखा देता हूँ, फिर जब टाइम बचता है तो मैं आपको बाकी की चीज़ें भी बताऊँगा। तो site audit पे क्लिक करता हूँ। तो site audit पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरी साइट का हेल्थ है 75 हेल्थ बता रहा है, मतलब 75% आउट ऑफ 100 हमारी साइट हेल्थी है। उसी के साथ हमारे साइट के अंदर 66 एरर है जो कि 13 से कम हो गए, मतलब लास्ट टाइम यहाँ पे 66 प्लस 13 इतने एरर थे। हमारे वेबसाइट के अंदर 266 इतनी वार्निंग्स है जो अभी 10 वार्निंग बढ़ गई है। उसी के साथ 31 नोटिफिकेशन नोटिस है जो कि हमें इन सभी को सॉल्व करना है और इनका मतलब आपको यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करके मिल जाएगा। उसी के साथ क्रोलेबिलिटी, तो क्रोलेबिलिटी हमारी 91%, हमारी website 100% H T T P S पे ओपन हो रही है और इंटरनेशनल SEO हमने यहाँ पे सेट नहीं किया है, इस वजह से इंटरनेशनल SEO के बारे में नहीं बता रहा है। उसी के साथ साइट का परफॉर्मेंस 93% परफॉर्मेंस है जो कि 1% से बढ़ गया है। उसी के साथ इंटरनल लिंकिंग, इंटरनल लिंकिंग कितनी है हमारे वेबसाइट के अंदर, और उसी के साथ मार्कअप के बारे में भी यहाँ पे बता रहा है। तो यहाँ पे हमारे टोटल 404 वाले इशू कितने हैं, तो यहाँ पे चार पेजेस है जो 404 पे जा रहे हैं, मतलब ये टोटल वेबसाइट के एक परसेंट है। उसी के साथ फाइव डबल एक्स एरर, उसी के साथ हमारे इंटरनल लिंक कितनी ब्रोकन है वो भी यहाँ पे देख दिखा रहा है। उसी के साथ यहाँ पे व्यू ऑल इशू पे क्लिक करता हूँ तो मेरे सामने सभी के सभी हमारे जो भी इश्यूज है वो यहाँ पे हमारे सामने आ जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमारे वेबसाइट के अंदर इतने मेजर इश्यूज हैं, ये कांस्टेंट है, कुछ कुछ बढ़ रहा है, कुछ कम हो रहा है, ये सभी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैं फिर से site audit के ऊपर जाता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे आप लिंक बिल्डिंग के ऊपर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे एक कीवर्ड डालता हूँ, इसे ऐड कर देता हूँ। उसके बाद competitors पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे मैंने जो भी अपने कॉम्पिटिटर का नाम डाला, उसी के साथ जो भी कीवर्ड डाला उसके रिलेटेड मुझे क्या-क्या करना होगा या क्या-क्या मेरी कंपटीशन है वो सभी चीज़ें यहाँ पे मुझे ये बता देगा। उसके बाद आप यहाँ से अपना ऑन पेज SEO भी चेक कर सकते हैं या कह सकते हैं कि उसका ऑडिट भी ले सकते हैं। इसके लिए आपको वहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे अपनी जो भी कंट्री है वो सिलेक्ट करनी पड़ेगी। हमारी तो भाई इंडिया है इसलिए हम इंडिया सिलेक्ट करते हैं और कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपकी जो भी वेबसाइट है वो किन चीज़ों के ऊपर रैंक कर रही है या फिर आपका ऑन पेज SEO किन चीज़ों के ऊपर अच्छा है। उसी के साथ आपका जो ऑर्गेनिक ट्रैफिक है उसके बारे में जानना है तो यहाँ पे ऑर्गेनिक ट्रैफिक इनसाइट पे क्लिक करिए। तो ये आपको आपका जो गूगल अकाउंट है उसे इससे कनेक्ट करने के लिए बोलेगा। आप चाहे तो इसे कनेक्ट करके अपने जो भी ऑर्गेनिक रिजल्ट्स है वो यहाँ पे देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप कोई अच्छा सा कंटेंट लिखना चाहते हैं और उसके लिए अच्छे से backlink वगैरह क्या-क्या लेना चाहिए उसके लिए गाइडेंस चाहिए तो आप इस डैशबोर्ड के अंदर लेफ्ट साइड में स्क्रॉल करिए, यहाँ पे SEO कंटेंट टेम्पलेट पे क्लिक करिए। SEO कंटेंट टेम्पलेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना कोई भी कीवर्ड डालिए, जैसे कि मैं यहाँ पे SEO ही डाल देता हूँ और यहाँ से कंट्री सिलेक्ट करिए। तो आपकी जो भी कंट्री है उसे सिलेक्ट करिए। तो मैं यहाँ से इंडिया सिलेक्ट करता हूँ।
उसके बाद रीजन सिटी जो भी सिलेक्ट करना चाहे तो आप करिए, नहीं तो रहने दीजिए। और यहाँ से क्रिएट SEO टेम्पलेट पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपके सामने इस तरह का पूरा डिटेल्स आ जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमें अगर गाइडलाइंस लेनी है तो आप यहाँ इन लिंक से गाइडलाइंस ले सकते हैं। उसी के साथ ये कीवर्ड्स हैं जिनको आप अपने कंटेंट के अंदर ऐड कर सकते हैं, जिससे कि आपका कंटेंट ज़्यादा से ज़्यादा रैंक करे। उसी के साथ आप इन जगहों से backlink ले सकते हैं, जिससे कि आपका जो SEO रिलेटेड कंटेंट है वो गूगल पे जल्दी रैंक करे। उसी के साथ यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जो आपके कंटेंट के रिलेटेड आपको मिल जाएगी। आप यहाँ पे सभी गाइडलाइंस को फॉलो करोगे तो गारंटेड आपका कंटेंट टॉप पे रैंक करने लगेगा। उसी के साथ अगर आप चाहे तो आप खुद यहाँ पे आके अपना कंटेंट लिख सकते हैं, जिससे कि आपका कंटेंट ये रियल टाइम चेक करके देंगे कि आपका कंटेंट कितना ऑप्टिमाइज है और आप यहाँ पे अपना कंटेंट चेक कर सकते हैं। उसी के साथ आप यहाँ से backlink ऑडिट भी ले सकते हैं। ऑर्गेनिक ट्रैफिक, कंटेंट एनालाइजर, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं जो एक वीडियो में बताना पॉसिबल नहीं। इसे पूरा एक्सप्लोर करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक पे क्लिक करिए, यहाँ पे आइए, अपनी साइट यहाँ पे ऐड करिए और इसका पूरा चेकअप कर लीजिए। सो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, मैंने एक डिस्क्रिप्शन में अच्छी वाली होस्टिंग की लिंक दे रखी है, आप चाहे तो वहाँ से खरीद सकते हैं।